हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है मानस और आप देख रहे हैं आर्ट विद मानस गाइस आज हम बनाने वाले हैं पीजा हाँ आप में सही सुना आज हम बनाने वाले हैं पीजा विद कुल्चा सो उसके लिए हमें चाहिए एगलेस मियोनीज चीस क्यूब्स टेमाटो केचप यह उपर से ढखने के लिए और तवा गी मनस वी और क्या चाहिए और सोचो हमें चाहिए चीज ग्रेंडर ओके क्या चाहिए चीज ग्रेंडर सो गाइस अब हम सबसे पहले बावल लेंगे और उसके अंदर मियोनीज और सॉस को मिक्स कर लेंगे एक साथ चलो अब फ्रेंड्स हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे अगर आपका थोड़ा डाक कलर नहीं आते हैं तो आपको इसमें और आड़ करना है मतलग हमें थोड़ा सा और आड़ करना है प्रेंड्स हमें ऐसे देखो ऐसे लगेगा यह पेस्ट और इस पर हमें थोड़ा ज्यादा भी लगाने लग गया अब हम इसके उपर डालेंगे चीज ग्रैंडर से चीज ग्राइंड करके डालेंगे आप चोटा बच्छा है और जीरी हमारी चीज क्यूब हम इसे डालने वाले हैं इस पर हमारे हो चुके हैं दोनों के दोनों पीज़ा डान देखो फ्रेंड्स हम लोग इसको सेखेंगे और यह ढख देंगे तो चलो अब हम सेखते हैं थोड़ा गरम था भी मैं इसे थोड़ा प्रेक्स कर लेता हूं विद्धा है तो अब गाइस हम लोग इसको डखने वाले हैं और गाइस अभी हमारा पीज़ा सेख जाएगा थोड़ी देर में ओ गाइस देखो अब मैंने इसे तिंसे डख दिया ह अब यह ज़ेंगे चार पांच मिनिट्ट तो इत्म थोड़ दर दे अब मारा पीज़ा होने वाला रेड़ी फोड़ी देर मैं देको उसकी चील्ज मेल्ट होने लगी है और गाइस यह मेरी पहली वीडियो है जिसमें मैं खाना बना रहा हूँ और इसमें बहुत मज़े आ रहे है रहे है रेड होट और गाइस जैसी इसके उपर सारे पर भाव आ जाएंगे वैसे यह रेडी हो जाएगा अभी बस थोड़ी देर और अब हटा दें और हमारा पीजा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करना वीडियो को शेयर करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना थाकि आपको मेरी हर वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे और देखो गाइस यह रहा हमारा पीजा हम ऐसे दूसरे वालो को भी करेंगे तो नेक्स वीडियो में आप से वापस मिलते हैं और इस वीडियो के लिए बाए बाए